हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahpuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। सबसे पहले अगर अभी तक आपने इस चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। इसके साथ साथ अगर आप डेली टैरो रीडिंग में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे मिल जाएगा। और दूसरी बात, अगर ये रीडिंग देखते देखते मन ही मन आप सोच रहे हैं कि आपको कौन से साइन के हिसाब से रीडिंग को देखना चाहिए या फिर कौन सा साइन फॉलो करना चाहिए, सन साइन, मून साइन या असेंडेंट, तो प्लीज़ जिस भी साइन को आप अपना मानते हैं या जिस साइन के साथ आप सबसे ज़्यादा कनेक्ट करते हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप शुरू से अपनी रीडिंग देखते आए हैं, प्लीज़ आप उसी को ही फॉलो करें। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये ट्वेंटी फिफ्थ जनवरी से लेकर थर्टी फर्स्ट जनवरी तक की आपकी टारो रीडिंग्स हैं और टारो प्रेडिक्शंस हैं। तो जेमिनीज, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो हमारे पास प्रोफेशनल लाइफ के लिए कार्ड है the lightning bolt, personal life के लिए कार्ड है सेरेंडिपिटी, गाइडेंस से आप लोगों के लिए है मेडिसिन गार्जियन एंड Astrology से आपके लिए है द फोर्थ हाउस। तो जेमिनीज, यहाँ पे प्रोफेशनल लाइफ के लिए द लाइटनिंग बोल्ट का कार्ड मुझे कहता है कि कोई चीज़ सडनली इस वीक आपकी प्रोफेशनल लाइफ में हो सकती है जो किसी लेवल पे आपको थोड़ा सा परेशान कर सकती है। ये सबके लिए डिफ़र कर सकता है, कुछ लोगों के लिए हो सकता है कोई अच्छी अपॉर्चुनिटी थी और ये अगेन सबके लिए डिफ़र कर सकता है। कुछ लोगों के लिए छोटी मोटी अपॉर्चुनिटीज़ थी, छोटी मोटी अच्छी चीज़ें उनकी प्रोफेशनल लाइफ में थी जो उन्होंने मिस करी। कुछ लोगों के लिए बड़ी अपॉर्चुनिटी हो सकती है। कुछ लोगों के लिए हो सकता है जो लोग उनके साथ काम करते हैं उनकी कहीं बहुत ज़्यादा सपोर्टिव एनर्जीज़ नहीं हैं, थोड़ी सी एक कॉन्फ्लिक्टिंग एनर्जीज़ हैं। कुछ लोगों के लिए हो सकता है आपके आर्ग्यूमेंट्स हो रहे हैं। तो अगेन कोई भी और रीज़न हो सकता है जिसकी वजह से आप थोड़ा सा परेशान हो सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे टी लीफ से देख लेते हैं कार्ड्स क्या कह रहे हैं। तो देखिए यहाँ पे माउंटेन रोड का कार्ड है और ये कार्ड कहता है you are on the road to success. तो जब भी हम माउंटेन पे चढ़ते हैं तो वो बहुत इजी रास्ता नहीं होता है, थोड़े से हमें चैलेंजेस फेस करने पड़ते हैं, लेकिन अगर हम चलते रहते हैं तो कहीं वही रास्ता हमें ऊंचाइयों की तरफ लेकर जाता है। और ऐसी ही एनर्जीज़ आप लोगों के लिए आपकी प्रोफेशनल लाइफ में भी दिख रही हैं। थोड़े से चैलेंजेस ज़रूर रह सकते हैं, लेकिन अगर आप हिम्मत नहीं हारते हैं, will power रखते हैं, तो कहीं ये आपको सक्सेस की तरफ लेकर जा रहा है, कहीं ये आपको you know ऊंचाइयों की तरफ ही लेकर जा रहा है। और यहाँ पे पर्सनल लाइफ के लिए सेरेंडिपिटी बहुत ही ब्यूटीफुल कार्ड है।
ये कार्ड गुड फॉर्चून की बात करता है, बहुत ही एक लकी फेस की बात करता है और ये सबके लिए अगेन डिफ़र कर सकता है। हो सकता है पीछे आप थोड़ा सा किसी भी चीज़ को लेके परेशान हो रहे थे अपनी पर्सनल लाइफ में, तो इस वीक यूनिवर्स का सपोर्ट आपके लिए दिख रहा है। आपको ऐसा लग सकता है कि you know आपने शायद एक्सपेक्ट भी नहीं किया था और ये चीज़ आपको मिल गई या ये चीज़ हो गई। तो अगेन पर्सनल लाइफ से रिलेटेड अच्छी एनर्जीज दिख रही हैं। और यहाँ पे टी लीफ से हमारे पास कार्ड है लाइटनिंग, और ये कार्ड कहता है कंट्रोल your anger और you will be sorry. तो किसी के ऊपर भी इस वीक आपको बहुत गुस्सा आ रहा है या अगर आप गुस्सा करने वाले हैं तो थोड़ा सा ख्याल रखें, गुस्सा करें लेकिन अपने वर्ड्स, अपनी टोन को थोड़ा सा चेक कर लें। इतना you know आप हार्श वर्ड्स ना यूज़ करें कि बाद में आप ही रिग्रेट करें, क्योंकि मैं ट्रूली बिलीव करती हूँ कि किसी भी चीज़ को हमें बहुत ज़्यादा सप्रेस नहीं करना चाहिए। तो जो भी आपकी फीलिंग्स हैं, जो भी आपकी इमोशंस हैं, आप उसको अगेन मैं कहूँगी एक्सप्रेस करें, लेकिन इस तरीके से करें कि सामने वाले को you know आपका मैसेज भी कन्वे हो जाए और कहीं you know बुरा भी ना लगे और आपका भी वेंट आउट हो जाए। और यहाँ पे गाइडेंस के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है मेडिसिन गार्जियन, और देखिए ये बहुत ही क्लियरली बोल रहा है be open to healing information. और यहाँ पे मेडिसिन गार्जियन को अगर मैं देखूं तो मुझे आपकी प्रोफेशनल लाइफ से रिलेटेड ज़्यादा कनेक्ट होता हुआ दिख रहा है, क्योंकि प्रोफेशनल लाइफ में लाइटनिंग का कार्ड मुझे कह रहा है कि कोई चीज़ किसी लेवल पे आपको थोड़ा सा परेशान कर रही है, तो कैसे आप उस चीज़ को हील कर सकते हैं, कैसे आप उस चीज़ को बेटर कर सकते हैं, आप उसके ऊपर ही फोकस करें। और Astrology से हमारे पास फोर्थ हाउस का कार्ड है। काल पुरुष की कुंडली में फोर्थ हाउस मून का होता है, तो इस हिसाब से मंडे का दिन आप लोगों के लिए अच्छा रह सकता है और वाइट कलर लकी रहेगा आप लोगों के लिए इस वीक। तो ये था जेमिनीज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताइएगा ये कितना आपके साथ कनेक्ट किया, कितना आप रेजोनेट कर पाए।